हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब then है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे Dr. Darbesh के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं Dr. Darbesh आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, हमारी जो ब्यूटी एपिसोड है इसमें मेरी कोशिश है कि हम केमिकल से बचें और हमारे चेहरे का नेचुरल तरीके से देखभाल करें। इस कड़ी को आगे लेने के लिए दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं एक चमत्कारी उपाय, चमत्कारी फेस पैक जो गर्मी के समय में खास करके आप ऑयली स्किन में इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे जैसे मौसम में बदलाव आता है उसी तरीके से हम अपना स्किन केयर का भी रूटीन को बदलना चाहिए। स्किन केयर करते समय हमेशा सलाह दी जाती है कि अपनी स्किन को ध्यान में रखते हुए उसकी देखभाल करनी चाहिए, क्योंकि जब गर्मी चढ़ती है तो जिनकी ऑयली स्किन होती है उसमें कई सारे बदलाव दोस्तों हो जाते हैं। तो चलिए ऑरेंज और ओट्स का आपको बताता हूँ फेस पैक कैसे तैयार करोगे। इसको बनाने के लिए 3 टीस्पून ओट्स लेकर उसमें 1 टीस्पून शहद, 2 टीस्पून ऑरेंज जूस और 1 टीस्पून दही या अंडे का मिक्स दोस्तों कर सकते हो। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप अंडे का मिक्स करिए, अगर आप वेजिटेरियन हो तो फिर आप दही का दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसे अच्छे से सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे पे लगाएं और फिर धीरे धीरे इसको माइल्ड स्क्रब करते हुए साफ करें। यानी इस काम में आप 10-12 मिनट समय लगाएं और फिर फ्रेश वाटर से अपने चेहरे को धो लें। ऐसा आप वीकली 2 बार दोस्तों कर सकते हो और महीने भर में देखोगे इसका बढ़िया रिजल्ट आपको दिखने लगेगा। दूसरा एक टिप्स दोस्तों आपको बताता हूं, अगर आप इसे भी चाहो तो आजमा के देख सकते हो। CHAWAL ka AATA और हल्दी का दोस्तों इसमें प्रयोग करनी है। 3 टीस्पून CHAWAL ka AATA लेकर उसमें 1 चुटकी हल्दी, प्योर हल्दी होनी चाहिए, चीज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि आजकल आलतू फालतू बहुत सारे हल्दी पाउडर आने लगे हैं। 1 टीस्पून शहद और खीरे का रस जो है दोस्तों, आप कम से कम 1/3 खीरा ले लीजिएगा, उससे आप रस निकालिएगा, उसका इस्तेमाल करिएगा। आप इसे पैक की तरह दोस्तों लगाए रखें, लगभग 15 मिनट के बाद साफ पानी से इसको साफ कर लें। तो आप चाहें तो इसे फेस पैक की तरह बॉडी पैक में भी दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। यानी not only the गर्दन वगैरह, आप चाहें तो इसको पूरे शरीर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों एक तीसरा भी आपको टिप्स देता हूं, बादाम और शहद वाली। करीबन 10 बादाम को रात भर अच्छे से भिगो लें। अगले सुबह इन्हें पीसकर एक फाइन पेस्ट बनाएं। अब इस पेस्ट में करीबन 1 टीस्पून शहद मिलाकर फेस पर अच्छे से लगाएं। जेंटल तरीके से करीबन 15 मिनट इसको चेहरे में लगा रहने दें। फिर उसको साफ पानी से धो लें और नरम कपड़े से दोस्तों इसको पोंछ लें। इसको भी आप वीकली 2 बार दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। और एक बढ़िया उपाय दोस्तों आपको बताता हूँ, टमाटर ऑयली स्किन के लिए बहुत ही दोस्तों कारगर और अच्छा माना जाता है। इस पैक को बनाने के लिए आपको टमाटर का जूस लेकर उसमें 3 चम्मच CHAWAL ka AATA और 1 टीस्पून शहद दोस्तों मिलानी है। अब इसे चेहरे पर लगाकर लगभग 15 मिनट के लिए छोड़ दें। अंत में साफ पानी से चेहरे को साफ करें। अगर आपके पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम है और अपने चेहरे के लिए देना चाहते हो तो आखिर में टमाटर को आप 2 पीस में काट लें और उसे सर्कुलर मोशन में मसाज भी कर सकते हैं। यानी आप जो टमाटर को बीच से काटे हो उसे सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे का मसाज करना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों मुल्तानी मिट्टी बहुत अच्छी होती है हमारे चेहरे से दाग धब्बे को हटाने के लिए और अपने चेहरे से ऑयल को भी बाहर निकालने के लिए। इसलिए ऑयली स्किन की महिलाएं इसे अपने स्किन केयर के रूटीन में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। इसके लिए मुल्तानी मिट्टी में गुलाब जल मिक्स करके इससे एक पेस्ट बनाएं। अब इसे अपने चेहरे और गर्दन पर लगाए रखें कम से कम 15 से 20 मिनट। अगर आप चाहें तो साथ में कटन पैड को गुलाब जल में भिगोकर उसे भी अपनी आंखों पर दोस्तों इस समय रख सकते हो। जब यह पैक पूरी तरह से सूख जाए तो आप इसे साफ पानी की मदद से अच्छे से साफ करें और फिर नरम कपड़े से इसको पोंछ लें। इसके साथ साथ दोस्तों मैं जैसे हमेशा कहता हूं, आप सफिशेंट पानी पिएं। हर आधे घंटे 1 घंटे में आपको एक एक गिलास पानी पीनी चाहिए और जितना हो सके सलाद वगैरह आप इस समय लें, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, मॉर्निंग वॉक वगैरह करें। उसके साथ साथ नॉनवेज वगैरह जितना हो सके अवॉइड करें। इस और आपका जो जंक फूड है उसके पास भी नहीं जाएं, मतलब उसको देखना भी नहीं है। जिनकी सिगरेट की आदत है, जिनको ड्रिंक्स की आदत है, बिल्कुल आपको छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो आपकी जो स्किन है ज़्यादा ऑयली होगा दोस्तों।
और एक मेडिटेशन की जो आदत आप 10 मिनट 20 मिनट की आदत हर रोज़ शाम को करें, जिससे आपको ज़बरदस्त दोस्तों लाभ होगा। बॉडी डिटॉक्सिफाइड करने के लिए मेरी जो क्लैपिंग थेरेपी है उसको रोज़ाना 15-15 मिनट सुबह आप आदत में लाएं। और दोस्तों अपने चेहरे को दिन में 2-4 बार साफ पानी से धो के साफ कपड़े से उसको पोंछें। इस तरीके का अगर आप केयर लोगे गर्मी में तो दोस्तों आपको किसी भी तरीके का दाग धब्बे नहीं होंगे, पिंपल्स वगैरह नहीं होगा और चेहरे में कालापन रूखापन दोस्तों डेवलप नहीं होगा, पिगमेंटेशन भी नहीं होगा। इसी बात के साथ कुछ अच्छा काम भी करते रहिए, पौधा जरूर लगाओ, जो मेरी किताब है वो किताब को भी अपने घर रखो। इसी बात के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं और नई जानकारी के साथ, नई ब्यूटी टिप्स के साथ फिर हाजिर होऊंगा आपके पास। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज एक्यूप्रेशर, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। डॉक्टर दरबेश जी ने 2 साल की कड़ी मेहनत के बाद 51 बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग 8 DVDs एवं 64 GB का पेनड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। My health in my hand English एवं हिंदी किताब 51 तथा 101 बीमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे 8826676303। धन्यवाद।